है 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 एलो स्टुडेंट्स आपका स्वागत है अज्ड़ा 24 7 क्लास 910 यूटूब चैनल पे बचों आज हम क्या पढ़ने वाले हैं आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर जिसका नाम है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड और इस चैप्टर में हम इतने टॉपिक पढ़ और स्टाइल नेचर ऑफ कार्बन तिसने टॉपिक में केमिकल प्रॉपिटीस ऑफ कार्बन कंपाउंड और इस चैप्टर के फोर्थ टॉपिक में पढ़ेंगे इतनॉल एंड इतनुएक एसिड के बारे में है ना बच्चों तो आज शुरू करते हैं सबसे पहले टॉपिक जो किसके बने हैं कार्बन के चलिए मैं आपको कुछ वस्थों के उधारण दिखाता हूं जरा आप ध्यान से देखिए लकडी लकडी किसकी बनी है कार्बन की जी हां और पैंसिल के ग्रेफ जो लीड होती है वह ग्रेफाइट की बनी होती है वह भी कार्बन की बनी होती है पिर आप दुसरा उधारण, तिसरा उधारण देखिए, यहां आपको क्या दिख admitted, diamond, diamond किसका बना है, यह भी carbon का बना है, है ना, और फिर यहां, koila, coal, यह भी carbon का बना है, तो लकड़ी, pencil के lead, diamond, coal, यह सभी पदार्थ, यह सभी substance किसके बने है, इन में सभी substance में एक चीज़ common है वो है क्या वो है carbon जी हां तो carbon इन सभी में पाया जाता है है न और केवल यही नहीं और भी ऐसे कई सारे examples हैं जो आप अपने daily life में देख सकते हो जो किसके बने होंगे carbon के बने होंगे ठीक है तो आगे चला जाए चलिए आपको मैं कुछ और उधारन दिखाता हूँ है ना ये तो हो गए लेकिन कुछ और उधारन से समझते हैं हमको जब weakness होती है जब कभी भी हमको dehydration होता है तो हम Glucondi पीते हैं energy के लिए है ना Glucondi में क्या होता है glucose होता है अब तो आप से कोई पूछे की glucose का formula क्या है तो आप क्या बताओगे तो glucose का formula होता है तो इसमें भी तो क्या है कार्बन है कि नहीं और यही कार्बन तो आपको मिलकर hydrogen oxygen के साथ इस ratio में क्या बनाता है glucose और जब भी हमको dehydration weakness होती है तो हम glucose पानी पीते हैं अक्सर आपने गर्मी के मौसम में देखा होगा चक्कर आ रहा है तो तुरंथ हमको glucose बोला जाता है पीने को क्योंकि glucose से तुरंथ instant energy मिलती है है कि नहीं तो glucose भी किस से बना है कार्बन से बना है कि नहीं जी हां और glucose एक प्रकार का कार्बोहःडरेट है तो हम जो भी भौजन कर रहे हैं भौजन में कार्बोहःडरेट भी तो मिल रहा है वो भी कार्बन का बना है और protein वो भी कार्बन का बना है और यहां तक कि हमारा जनेटिक material dna जो अन्वांशिक जानकारी को अगली पीडी तक next generation तक transfer करता है वो DNA भी किसका बना है carbon का बना है तो आपने क्या देखा हमारे जीवन का आधार भूत तत्व यानि main जो element है जिसके हमारे जीवन का क्या है एक उत्पत्ति हुई है या हम कह सकते हैं बना है वो मेन ऐलिमेंट क्या हो सकता है वो है कार्बन है ना लकड़ी Pencil हीरे और कोईले में तो मिली रहा है यहां तक कि हमारे जीवन के लिए जो सबस्टेंस इंपॉर्टेंट है जैसे की और अध्रेट फैट प्रोटीन इसमें भी क्या पाये जाता है मेन एलिमेंट कौन है कार्बन है है ना तो कार्बन के बिना जीवन संभव था कत्ता ही नहीं कभी भी नहीं संभव था है ना आप खुदी देख पा रहे हो है ना आप गन्ना चूजते हो गन्ने का रस पीते हो गन्ने के रस में क्या है सुक्रोज है क्या है सुक्रोज वो भी तो carbohydrate है उसमें भी तो क्या पाये जाता है, carbon पाये जाता है, चीनी खाते हो, वो भी carbohydrate है, उसमें भी carbon पाये जाता है, है कि नहीं? तो इसका मतलब हमारे जीवन में carbon का बहुत important महत्व है, important role है, है न? चलिए, तो carbon के बारे में और जानने का प्रयास करते हैं, ठीक है है पूर है important तो है हमारे जीवन में लेकिन कितना पाया जाता है खुदी देख लो बहुत इकम मात्रा में तो Earth Crust की बात करें अब Earth Crust किसको कहेंगे तो जो हमारा Earth है वो कई हिस्सों में कई पार्ट में divided है तो जो सबसे उपरी वाला पार्ट है सबसे अपरमोस्ट लियर है उसे के ही क्या कहते है उसे ही अर्थ क्रस्ट कहते है ठीक है उसके नीचे आता है mental उसके अंदर आता है core है ना तो हम यहाँ सिर्क इसकी बात करेंगे अर्थ के सबसे outer layer की बात करेंगे जिस पर हम लोग चलते हैं जिस पर हम लोग घर बना रहे हैं जिस पर हमारी दुकाने हैं building यही तो है जंगल है पेड़ पौदे GIS से हम मुगाते हैं खेती करते हैं यहीं सबसे ऊपरी must layer जिससे koila निकालते हैं जिससे खनीज निकालते हैं यही उपर मोस्ट लियर क्रस्ट कहलाती है और इस क्रस्ट में कार्बन कितने मात्रा में पाए जाता है 0.02% में मतलब बहुत ही कम है तो है कि नहीं और यह जो भी 0.02% में carbon पाए जाता है किस रूप में तो खनिज के रूप में मिनरल्स की रूप में पाए जाता है वो चाहे carbonate हो चाहे hydrogen carbonate हो चाहे coal हो या petroleum के रूप में हों तो और पेट्रोलियम कार्बोनेट हाइड्रोजन कार्बोनेट को मिला दिया जाए तो कार्ड में अर्थ क्रस्ट पे जितने प्रतिشत है कितने परसेंट है और जीरोटू परसेंट तो यह एग्जाम के तर्फ यूज Hag्म सेगि आपको याद रखना जरूरी है कि अर्थ क्रेस्ट में कार्बन कितने परसेंट पाया जाता है पॉइंट जीरो टू परसेंट किस फॉर्म में कार्बोनेट्स के में हाइड्रोजन कार्बनेट्स के फॉर में और पेट्रोलियन के फॉरम में है ना और अभी आपको कुछ देर पहले चित्र दिखाया था कोल यानी कोई तो हमारा जो अर्थ है ना उसके उपर जो एयर है वो कई लेयर में बटा है और उनी एयर के लेयर को हम हवा की परतों को क्या कहते हैं atmosphere कहते हैं क्या कहते है atmosphere अभी से atmosphere क्या है एक mixture of gases है ultimately atmosphere क्या है mixture of gases है और इन गैसों में carbon dioxide भी पाई जाती है तो carbon dioxide का अगर हम atmosphere में percentage देखे तो सिर्फ कितना है 0.03% तो earth crust में 0.02% और atmosphere में 0.03% carbon पाये जाता है किस रूप में carbon dioxide gas के रूप में है कि नहीं तो इसका मतलब का हमारे अर्थ पे और earth के atmosphere पे जो percentage है वो बहुत बहुत कम है है ना ना के बराबर लेकिन इतने कम मात्रा में पाये जाने के बावजूद भी हमारे जीवन में carbon का महत तो बहुत ज्यादा है बिना carbon के हम अपना जीवन नहीं सोच सकते क्योंकि जीवन चलता है भोजन से और जो भी भोजन हम खा रहे हैं चाहे वो carbohydrate हो लिपिड हो या protein हो उसमें क्या मौझूद है carbon मौझूद है है कि नहीं और तो बाकी अन्य पदार्थों में सब्स्टेंस में यसे लकडी हो गया ही रहा हो गया कोईला हो गया उसमें तो carbon है है ना तो carbon जाहिड सी बात है carbon अकेला तो रहेगा नहीं carbon किसी दूसरे element के साथ क्या करेगा एक संबंद एक association बनाके रहेगा और जब यह दूसरी तत्व से जुड़ेगा element से तो जो bond बनेगा वह bond कौन सा बनता है कोवलेंट बॉंड बनता है तो हम पहले यह देख लेते हैं कि कोवलेंट बॉंड बनता कैसे है और carbon के जो compound होते हैं उनकी खासियत क्या होती है है ना तो माल लिए carbon ने किसी दूसरे element के साथ मिलकर क्या बनाया compound बनाया जैसे कि CH4 CH4 को हम क्या कहेंगे आप भी पताइए CH4 को methane कहेंगे तो यहां carbon ने hydrogen के साथ क्या कर लिया bond बनाया तो यह carbon का क्या बन गया compound क्योंकि सिर्फ carbon नहीं है carbon के साथ 4 hydrogen भी जुड़ा है तो यह अब element नहीं नहीं रहा carbon और hydrogen मिलकर आपस में क्या बना लिए एक compound बना लिए तो यह compound carbon compound है है कि नहीं और ऐसे बहुत सारे carbon क्या करता है compound बनाता है अब carbon compound की खासियत यह होती है कि पहली बात तो पूर conductor होते हैं किसके electricity के जी हां क्योंकि इन में ions नहीं होता क्योंकि कोवलेंट compound है आइनी compound तो है नहीं और अगर आइन्स नहीं है तो फिर electricity को कौन कैरी करेगा तो कोई electricity को कैरी करने वाला आइन्स नहीं है कार्बन के compound में इसलिए यह क्या होते हैं पूर conductor होते हैं किसके electricity के और इनके कार्बन के जो compound होते हैं molecule होते हैं उनके बीच में इंटर molecular forces कम होने के वज़ा से इनका carbon compounds का boiling point और melting point दोनों क्या होता है लो होता है तो यह दो properties carbon compounds की हमको याद होनी चाहिए याद रहेगी ना बिलकुल आपको याद रहेगी है है ना तो यह दो points exam में पूछे जा सकते हैं अब जड़ा यहां carbon के कुछ compounds का example दिया है ठीक है acetic acid इसमें भी carbon है chloroform इसमें भी carbon है ethanol यहाँ alcohol शराब ठीक है इसमें भी carbon है methane उसमें भी carbon है तो यह carbon के compound है अब जड़ा इंका melting point देखिए 290 209 बहुत कम है क्योंकि यह Kelvin में है Celsius में नहीं है है ना समझ में आया Celsius में निकालना होगा तो इसमें से 273 माइनस कर दीजे तो जो आएगा value वो Celsius में होगा तो कितना कम है आप निकाल के खुद ही देख लीजे बहुत ही कम है melting point भी कम दिख रहा है boiling point भी कम दिख रहा है तो यह बात प्रूव हो गई हो गई कि नहीं कि carbon के compound का जो melting और boiling point होता है वो क्या होता है लो होता है और क्योंकि यह carbon के compound covalent bond बनाते हैं आयंस इसमें नहीं पाए जाते इसी लिए यह पूर conductor होते हैं किसके electricity के है ना तो यह दो properties आपको याद रखनी पड़ेगी exam में यहां से question बन सकता है और I hope कि आपने यह दो points अच्छे से समझ लिया है ठीक है चले आगे चलो बढ़ाए गाड़ी आगे चलिए तो अब हम यह जानते हैं कि जैसे अभी आपने देखा carbon और hydrogen जब मिलेंगे क्यों क्यों मिलेंगे पहले बात तो यह प्रशन उठता है question उठता है है ना और मिलेंगे तो किस सरीके से वह बांड बनाएंगे यह दो चीजों की पर हमको बात करनी है तो यहां क्या लिखा है combining capacity भाई carbon चार hydrogen से ही क्यों जूड़ा है हमने मिथेन लिखा ना तो बात आती है मिथ मिथेन में CH4 लिखा है ना हमने मिथेन में क्या लिखा CH4 तो कोशन यह उठता है कि CH4 ही क्यों लिखा चार hydrogen ही क्यों लिखे उसके पीछे कोई logic है हां logic है ठीक है तो combining capacity of various elements depends on the number of balance electron अब यह balance electron क्या होते हैं और combining capacity मतलब तो जैसे carbon ने चार hydrogen के साथ क्या किया combine किया जूड़ा तो आपके दिबाग यह प्रश्न उठना चाहिए कि 5 क्यों नहीं सर जी 3 क्यों नहीं तो 3 नहीं 5 नहीं 4 ही क्यों यानि कि carbon जो element है उसकी hydrogen के साथ चो combine होने की capacity है वो कितनी है चार मताँ एक carbon चार hydrogen के साथ combine हो सकता है तो यह combining capacity किसी भी element की चार होगी पांच होगी तीन होगी यह आखिर डिपेंड किस पर करता है डिपेंड करता है उस element के वैलेंस electron पर है ना अब मैं समझाता हूं जड़ा carbon को देखो ध्यान से तो carbon का जो electronic configuration है वो कुछ इस तरीके का होता है electronic configuration मतलब कि किस तरीके से carbon का जो atom है carbon का जो atom है यह जो उसका पिक्चर देख रहे हो तो यह तो हो गया nucleus है ना और nucleus के बाहर यह जो orbit हैं shell उसमें यह electron क्या हो रहे हैं nucleus के चारों तरफ घूम रहे हैं तो पहले कक्ष में कितने दो electron और दूसरे कक्ष यानि दूसरे shell में यह पहला shell पहले shell में दो electron और इसके बाहर वाला जो shell है L shell उसमें चार electron एक दो तीन चार तो total electron कितने हो गए total electron हो गए 6 total electron हो गए 6 तो जितने electron उतने ही proton तो total proton की संग्या कितनी हो गई यह भी हो गई 6 और जितने proton होते हैं वही atomic number होता है है ना तो carbon का atomic number इसलिए क्या हो गया 6 लेकिन जो मैं सुरू में बोल रहा था कि combining capacity किसी भी element की balance electron पर निर्भर करता है तो पहले यह पता कर ले कि carbon में balance electron कितने होते हैं तो balance electron मतलब outer most shell में जो electron available हैं वही balance electron कहलाते हैं तो जड़ा आप यह आउटर most देखो तो के शल आउटर most नहीं है यह जो शल है यह आउटर most और यह शल कौन सा है ल तो ल शल में कितने electron है फोर इसका मतलब carbon में balance electron कितने होंगे carbon में balance electron होंगे कितने फोर तो उसका मतलब carbon में balance electron 4 है तो carbon की combining capacity कितने हैं चार hydrogen से combine करेगा यही तो लिखा है कि किसी भी element की combining capacity उसके balance electron पर निर्भर करती है डिपेंड करती है ना कार्बन के पास balance electron कितने चार इसलिए carbon की combining capacity कितनी चार इसलिए carbon कितने hydrogen से जुड़ेगा चार hydrogen से अधिक से अधिक जुड़ सकता है पांच से नहीं जुड़ सकता यह बात आपको समझ में आ गई होगी है ना clear हुआ ठीक है तो इस तरीके से हम carbon atom के बारे में इस डाइग्राम से समझ सकते हैं कि कितने electron हैं कितने proton हैं balance electron कितने हैं और balance electron पता चल गया तो उससे element की कौन से h4 अब आपको यह बात अब तक जो नहीं समझ में आई थी हो सकता है कि यह चारी क्यों होते हैं पांच क्यों नहीं होते तीन क्यों नहीं होते यह अब clear हो गया होगा है ना बहुर बढ़िया चले बच्छों आगे चले और atomic anamig नंबर 6 क्यों होता है यह वी समझ में आ गया क्योंकि Atomic नंबर डिपेंड करता है loorang Π्रोटवन पे तो डंवराफ प्रोटवन सिक्स है तो atomic नंबर भी कारबन का क्या है सिक्स है तो यह समंझ मैं आया दो और चार और इसमें से यह जो चार है वो वैलेंस एलेक्टरॉन है चलो आगे चलते हैं इतना तो हमने सब समझ लिया है ना चलो आगे चलते हैं इसको मैं हटा देता हूँ यह रहा गायब ठीक है चलो अब देखो अब हमको क्या लिखा यहां we know that the reactivity of elements is explained as their tendency to completely filled outer shell that is to attain noble gas configuration अब जरा पीछे नजर डालो आप कार्बन का यह जो दूस आउट्रमोस शेल है यह completely filled है लेक्रों से नहीं कैसे सर यह बताईए बताता हूं जहां से देखो आउट्रमोस जो अलेक्रों शेल है और्बिट है यह कौन सा और्बिट है यह एल और्बिट है कौन सा और्बिट है एल और्बिट है आउटर मोस्ट में एलेक्ट्रॉन कितने हैं चार है ना लेकिन एल शेल में मैक्सिमम एलेक्ट्रॉन हो कितने सकते हैं हो सकते हैं आठ आठ हो सकते हैं कार्बन के केस में कितने हैं चार है तो तत्व स्टेबल नहीं है कोई भी तत्व अल्मेंट कब स्टेबल बनता है जब उसका जो शेल है वह एकसे एलेक्ट्रॉन से कार्बन के केस में एल शेल जो आउटर मोस शेल है क्या वह कंप्लीटली फिल्ड नहीं क्यों क्यों कि इस शेल में कितने electron होते आठ लेकिन हैं कितने चार तो अब carbon क्या करें यही तो problem है चलो इस problem का देखते हैं कि solution क्या है है ना problem आपको पता चल गई है ना solution देखने हमको चल तो देखो अब carbon क्या चाहेगा carbon यह चाहेगा कि मुझे अगर चार electron मैं कहीं से लेकर भर लूँ उसको किसको अपने शेल को electron हो से भर लूँ तो मेरा noble gas configuration हो जाएगा मैं stable हो जाओंगा है ना अब carbon इसके लिए क्या करें चार electron ले भी सकता है और चार electron दे भी सकता है कि नहीं क्योंकि आप अगर आप साफ साफ देखो अगर यह चार electron क्या कर दे डोनेट कर दे दे ले जाओ तो इसके पास कितने रह जाएंगे दो और के में कितने होते हैं दो होते हैं तो इसका मतब के completely filled हो जाएगा और दूसरा रास्ता क्या है कि चार और electron ले ले और इसको आठ कर ले तो भी stable हो जाएगा नोबल गैस configuration अचीव कर लेगा है ना तो कारबन अब स्टेवल होना चाहता है वह इस condition में नहीं रहना चाहता वह चाहता है कि मेरा जो शेल है वह completely filled हो जाए अब completely filled होने के लिए कारबन क्या करतेगा कारबन क्या करेगा कारबन के पास दो रास्ते हैं ठीक है हमको पता है कि टैस फोर एलेक्ट्रों इन आउटर मोशल लेकिन आउटर मोशल में चार एलेक्ट्रों है लेकिन नोबल गैस configuration प्राप करने के लिए अचीव करने के लिए ताकि कारबन स्टेबल हो आए कारबन क्या करें तो आप इसके पास दो रास्ते हैं चार और पहले से हैं चार और टो तो कितने हो जाएंगे आठ लेकिन इसमें दिक्कत है प्रॉब्लम है प्रॉब्लम क्या है देखो प्रॉब्लम यह है कि अगर चार एलेक्ट्रॉन लेता है तो एलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी हो जाएगी तो पहले से टोटल एलेक्ट्रॉन कितने है छे चार और एलेक्ट हो जाएंगे लेकिन प्रोटोन तो अभी भी कितने हैं चेह रिजाने प्रोटोन हैं अभी बताया था ना तो क्या छेप रोट아ट उल्ल्लalted एलेक्ट्रोन को बैलन्स कर पाएगा कद नहीं कर पाएगा कभी भी नहीं और यहां इसे 8 इलेक्ट्रों को बैलन्स कर पाएगा Space लिधा कब नहीं कर पाएगा कभी भी नहीं औरtschaft हमश Southeast लेकिन 10 एलेक्ट्रों लेकिन के वज़ह से माइनस10 चार्ज है लुआ तो basics08 यह डोब्सक्रों संद्रीट्रों एलेक्ट्रों सोए दिख्तेंग हैं तो क्या लूज कर सकता है तो अगर हम दुसरी बात करें इट कुड लूज 4 electron forming c4 plus iron c4 minus gain करके बनेगा ना देखो plus 6 minus 10 कितना हुआ minus 4 हुआ तो अगर 4 electron लेगा तो carbon पे minus 4 charge जाएगा यह हो नहीं सकता अब हम देखते हैं क्या gain कर सकता है गेन तो हो गया lose कर सकता है तो लूज भी नहीं कर सकता दो रास्ते दोनों रास्तों पर जानी सकता ना यह gain कर सकता है चार electron और ना carbon चार electron lose कर सकता है बट इट वूड वी it would require a large amount of energy अब समझने आया कि यह चार electron lose भी नहीं कर सकता क्यों क्योंकि nucleus पे कौन सा charge है प्लस और इसके बाहर electron घूम रहे जिस पर क्या है माइनस और हम चाहते हैं कि इसके जो चार electron L shell में घूम रहे हैं इसको हम क्या कर दें हटा दें तो इसके जब हटाने जाएंगे तो nucleus इसको attract कर रहा है न अपनी तरफ खीच रहा है तो जब हम इसको हटाएंगे तो जादा एनरजी लगेगी तो इसका मत्तब हमारे लिए मुम्किन नहीं है कि हम कारबन से यह जो इसके बाहर में जो चार आउटर मोश शेल में जो चार एलेक्टरॉन है उसको हम निकाल ले क्यों क्योंकि न्यूकलिस उसको एक्टरेट करके पकड़ा हुआ है तो इससे कुल मिला के यह समझ में आया क्या बच्चों कि ना वो गेन कर सकता है और ना वो चार एलेक्टरॉन लूज कर सकता है ना फोर एलेक्टरॉन गेन कर सकता है ना लूज कर सकता है तो ऐसे केस में अब क्या होगा बताइए ऐसे केस में एक तिसरा रास्ता बहुत ही क काम का रास्ता निकालता है कौन कार्बन क्या निकालता है कार्बन कहता है कंप्रोमाइज कर लें क्यों एलेक्ट्रॉन देना क्यों एलेक्ट्रॉन लेना शेयर कर लेते हैं जैसे एक गाड़ी दो लोगों ने शेयर कर ली है ना कभी मैं चलाओंगा कभी आप चलाना बस वही क लिए केरिये से तो कर न करता है कर बन और कम डिस प्रॉब्लम कौनशी प्रॉब्लम नौह ऑल साटर को ऑचीव करने लिए टाकि कार बन्स अप्रियुग वह 14 कि हैं तो क्रता क्या electron 4 दूसरे atom के whetherons electron से sẽ Here şeer करता है और जब share करता है reste儿 lead to bond बनता है और उसी बॉन को कहते है covalent bond तå इसका मतलब carbon जब किसी दूसरे element के साथ electrons की शेरिंग करेगा तो क्या बनाएगा carbon covalent quizzes बनाएगा तो ऐसे ही compound com wrap call and compound कह देते हैं है कि नहीं तो जरा यहां ध्यान से देखो जरा यहां ध्यान से देखो कार्बन के पास कितने वैलेंस एलेक्ट्रॉन फोर हाइडोजन के पास कितने से लेक्टरौन तो हाइडोजन एक उlexi नगलत को पास और आजाए तो यह क्या हो जाएगा स्टेबल हो जाएगा क्योंकि के शल में दो य्लेक्टरोन रखे ढ़ा सकते हैं और कहर मिन के पास चार ओर आ है है ना तो वो कैसे आएंगे तो वो शेरिंग से आएंगे वो गेन नहीं करेगा ना लूस करेगा वो शेरिंग से आएगा कैसे आएगा देखो जरा यहां देखो तो यहां जो आपको क्रॉस करके करके दिखाया गया है यह क्रॉस करके जो दिखाया गया है यह कार्बन का वैलेंस एलेक्ट्रॉन है और यहां जो आपको डॉट से दिखाया गया है यह हाइड्रोजन का वैलेंस एलेक्ट्रॉन है तो हाइड्रोजन के पास कितने वैलेंस electron होते और सी कारबन के पास कितने होते हैंeless 5 तो एक हाइड्रोजण और कुल टोटल कितने है यह रहेटरोजण चार हाइड्रोजण ने क्या किया अब एक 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 हाइड्रोजन को देखते हैं तो एक आधरोजण prophets ऑा करने अपना एक hundred hydrogen का और इस electron की sharing से दो electron की sharing से क्या हुआ एक bond बना तो 2 electron से 1 बन बनता है तो एक bond यह बना फिर दूसरा hydrogen का एलक्तरों कारबन का ही एलेक्टरों एक बन फिर यह hydrogen का लेक्टरों का बन का एक बन फिर एक बन तो 1 2 3 4 कितने बन बन गहे चार बांड बन गए तो मैं इसको अगर ऐसे बनाओं तो कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं तो यह क्या बन गया c h और कितने hydrogen 4 फोर अब समझ में आया कि 4 ही क्यों combining capacity थी कार्बन की क्योंकि कार्बन के पास 4 वैलेंस electron जो कि है hydrogen के एक वैलेंस electron से शेर कर लेता है और electron की sharing bantimana उसे ही क्या कहते हैं current bond कहते हैं क्या कहते हैं current bond कहते हैं तो आपको दिमाग में याद रखना है की carbon दूसरे element के साथ कैसे bond बनाता है QUALAND bond तो यह जो c h 4 यानि within हैं तो यह carbon compound रे कैसा आयनिक है की foreland compound को यह कंपाउंड रेक्टरवन के बीच electron की sharing से covalent bond बना इसी लिए इस type के carbon के compounds को हम covalent compound कहेंगे और covalent compound weak होते हैं ठीक है covalent bond ionic bond से weak होता है इसी लिए क्या होता है यह covalent compound carbon के melting point और boiling point इंकल low होता है जो मैंने आपको इसके कुछ समय पहले बताया था है ना और इसमें ions इस तो है नहीं तो इसलिए यह covalent compound poor conductor होते हैं किसके electricity के अब समझ में आ गया और ऐसे diagram को हम electron dot structure कहेंगे ठीक है तो exam में electron dot structure बनाने को पूछा जा सकता है तो आप बना लोगे ना कोई दिक्कत तो नहीं आएगी आपको क्या करना अगर आप से मीथेन का पूछे तो मीथेन का electron dot structure ऐसे बनेगा जिसमें आपको क्या करना रिखना है कार्बन के अगल बगल चार तरफ उसके वैलेंस electron लिखने और मीथेन में hydrogen भी होता है hydrogen के वैलेंस electron एक होते हैं तो वह भी बनाना है ठीक है और इस तरीके से दिखा देना है आपको जो कि यह बता रहा है कि कार्बन ने hydrogen के साथ चार hydrogen के साथ चार covalent bond बनाया है ठीक है अब आपको यह चीज़ एक चीज़ और धियान रखनी है यहां कि कार्बन के वैलेंस electron को देखो एक से दिखाए गया है और डॉट से हाइड्रोजन के वैलेंस electron ताकि पहचानना आसान हो तो एक्जाम में भी आपको इस तरीके से करना होगा कार्बन का वैलेंस electron अलग दर्शाओ अलग तरीके से रिप्रेजेंट करो और हाइड्रोजन का वैलेंस electron अलग तरीके से रिप्रेजेंट करना है ताकि आपको यह बता सको आप कि यह देखो कार्बन का यह वैलेंस से ये से शीप बता रहा है कि सब्सक्राइब है और कारवनहों के सब्सक्राइब करन ना शीए मिक्सक्त हो रहा है क्योँ क्यों क्यों हो रहा है क्यों कि स cricket Sharing हो रही है और Electrons की Sharing से जो Bond बनता है ठीक है कौनसे electron Valence electron की Sharing से जो Bond बनता है वह Kohoolant bond कह लाता तो इसका मत्त प्रत में में कौन सा Bond है Kohoolant bond तो मिथेन जो carbon का compound है वो कैसा compound हो गया कोवलेंट कमपाउंड कह लाएगा क्योंकि इसमें Colent bond फाए जाता है है ना simple अब चाहे मैं मित्येण की जगा इत्येन ले लूँ प्रोपेन ले लूँ है ना सभी carbon के compound हैं जो की covalent nature के हैं सभी का melting point boiling point low होता है सभी electricity के poor conductor होते हैं ठीक है चला जाए बच्छों आगे है ना चलो तो वही तो मिथेन की बात करें तो आगर डेली लाइफ में तो आपने देखा होगा गोबर से diesem बनाई जाती है जिसको गोबर गैस भी इस देख दो गोबर गैस का UM reflection कौन है मिथेन है मुखके इस चल रही है 친 जहीं है ऊचल रही है ईंधन का फिए का भी मुख्य कंपोनेंट क्या है वो है मिथेन जिसको हम जानते हैं CH4 के नाम से तो वही लिखा है मिथेन इस वाइडली यूज्ड एस फ्यूल एस एंजी है ना और बायो गैस के रूप में इसको हम फ्यूल के रूप में यूज करते हैं तो बायो गैस दोनों का मेन कंपोनेंट कौन सी गैस है मिथेन गैस है एक है चलिए यहागे चला बस् fetis कम को फॉर्मला पता है थिक निका फॉर्मला क्या होता है CS4 और मिथेन में चार hydrogen होते हैं जिनकी वैलंसी एक होती है carbon tetravalent होता है क्यों carbon की वैलंसी 4 होती है इसलिए carbon tetravalent होता है तो जब यह आपस में मिलकर compound बनाएंगे तो यह compound बनेगा और जिसका यह रहा electron dot structure जो हमने अभी कुछ दिर पहले भी पढ़ा है ना और यहां जो आप बॉन्ड देख रहे हो एक दो तीन बॉन्ड यह बॉन्ड वैलेंस एलेक्ट्रॉन की शेरिंग से बना है इसलिए इस टाइप के अधिया है तो इक्जाम में भी मिथेन का आ सकता है ठीक है और कोलेंड बॉन्ड भी पुछा जा सकता है तो यह ध्यान रखना कि कार्बन के जितने हुष होते हैं उसमें कोवलेंट बॉन्ड बनता है कैसे बनता है डेक्ट्रोंश से ठीक है इसी लिए इनका जो बल्टिंग और बॉलिंग पॉइंट होता है वह होता है क्योंकि कार्बन हों जो बॉन्ड है वह आइनिक बॉन्ड से कमझा होता है ठीक है चला जाए आगे चला जाय अब बात कर लेते हैं एलट्रॉप्स की तो कार्बन के एलट्रॉब्स कितने होते हो क्या होते हैं यह समझना जरूरी है है ना अब जैसे यहां आप देख रहे हो यह डाइमंड हीरा कोईला ठीक है कोईला नहीं यह ग्रेफाइट काले रंग से कोईला नहीं होता जरूरी है ना यह है ग्रेफाइट तो ग्रेफाइट और डाइमंड जरा देखने में अलग नहीं नजर आ रहे हैं बिल्कुल नजर आ रहे हैं लेकिन दोनों बने किसके हैं कार्बन के बने क्या सर आप सही कह रहे हो जी हाँ आपको ये अदभूत लग रहा होगा लेकिन ये बात सच्चाई है कि कार्बन जो इतना चमकदार है वो भी हीरा का बना है और ये ग्रेफाइट काले रंग का है है ना हमको लगता है कि हर चमकती हुई चीज कार्बन नहीं होती ठीके ये क्या होता है ये काली चीज ही कार्बन होती है लेकिन देखो डाइमंड काला तो है नहीं फिर भी कार्बन का बना है तो ये दिमाग में मत बैठाना कि काली चीज ही कार्बन होगी ठीके तो देखने में अलग-अलग है की नहीं तो ऐसे एक substance जिनकी physical property अलग हो लेकिन chemical property सेम हो वो आपस में क्या कहलाते हैं अलोट्रॉप्स तो यह किसके example है अलोट्रॉप्स के यह carbon अलोट्रॉप्स के example है ठीक है तो वही लिखा है the element carbon occurs in different form in nature nature में वो अलग-अलग रूप में पाए जाता है कभी वो कभी और जिन जो फॉर्म है यह जो रूप है कारबन के तो जो कारबन अलग-अलग क्या होती आलग होती है जैसे की डाइमंड और गृफाइट यह strand किया है ऐलो ट्रोप्स है। और इन में अंतर किसमें हैं इनकी physical properties में अंतर है देखो क्या है यह चमकदार है शाइनी है जबकि यह क्या है है डल है ब्लैक रंग का है तो physical property क्या है different लेकिन हैं दोनो carbon के बने हैं यानी chemical property क्या हैoolotrop हो गए electric fy oggi dispirnik क्या हो गई दो substance which have different physical property but same chemical property are और नोन आज एलेट्रॉप्स फॉर एक्जामपल कार्बन कार्बन हैस टू थ्री मेन एलेट्रॉप्स एक और आगे है दो कौन से हैं एक तो डायमंड है एक तो ग्रेफाइट है ठीक है अब चलिए एक और बताता हूं लेकिन अब आपको समझ में आ गया होगा कि डायमंड औ जुड़ा है अगर हम इस कार्बन की बात करें तो देखिए वन टू थ्री फोर चार कार्बनों से जुड़ा है तो वही तो लिखा है इच कार्बन एटम इस बॉन्डेट टू फोर अधर कार्बन एटम्स फॉर्मिंग ए थ्री डायमेंशनल रिजिड स्ट्रक्चर और है। आप देखोगे तो यह लेअच त्रक्चर होता है strangers के लेगडा ऑक गॉर की आडिसरा लेए हैक नीच एक लेकास बहुता के देखूं नहीं है अब इसमें अगर एक कार्बन भी उठा के देखूं मैं तो एक कारबन तीन कारबनों से भी यह से डुड़ा है अना तो इ ते यह iconel Ti कई layers पाई जाती है जैसे यह पहला layer यह दूसरा layer यह तीसरा layer प्प्रीघ यह क्यों कि एक तो यह पात ध्यान कंगी है कि diamond जो carbon कलाट्रॉप है इसमें एक carbon चार कारबन से जुड़ा होता है और graphite ग्रेफाइड भी कार्बन का एलट्रॉप है जिसमें एक कार्बन तीन अधर कार्बन एक्टम से जुड़ा रहता है और इन दोनों की फिस्कल प्रॉपर्टी अलग-अलग है जहां डायमंड बहुत हाड है ग्रेफाइड सिलिपरी है तो फिस्कल प्रॉपर्टी अलग हुई लेकिन बने दोनों कार्बन के हैं तो केमिकल प्रॉपर्टी सेम होगी तो फिस्कल प्रॉपर्टी अलग केमिकल प्रॉपर्टी सेम ऐसे डिफरेंट स्ट्रक्चर को हम क्या कह सकते हैं डिफरेंट सब्स्टेंस को ठीक है हम एलोट्रॉप्स कह सकते हैं तो वही लिखा यहा these two different structure result in diamond and graphite having varying very different physical properties though their chemical properties are same और ऐसे ही substance को हम allotrops कहते है ठीक है अब diamond is the hardest substance known while graphite is smooth and slippery अभी बताया है ना physical property different graphite is also very good conductor of electricity unlike other non metals मत्तर नौन मेटल्स का electricity के पूर conductor होते हैं graphite जो की carbon का बना है तो होना चाहिए पूर conductor लेकिन यह good conductor होता यह exception है जो हमको याद रखना है ठीक है अब graphite के अलावा जो diamond आपने देखा example में diamond तो वैसे natural substance से धरती पर पाए जाने वाला natural substance जो सबसे hard है वो diamond है लेकिन हम artificial diamond भी बना सकते हैं कैसे बना सकते हैं अगर carbon को very high pressure और temperature पर रखा जाए तो वो धीरे-धीरे diamond में बदल जाएगा लेकिन ऐसे diamond pure diamond नहीं होंगी यह artificial diamond कहलाते हैं ठीक है तो allotrops क्या होते हैं उनकी definition clear हो गई एलट्रॉप्स कारबन के example diamond graphite और एक और example है जो आप अब देख रहे हो football shape का यह carbon का इलट्रॉप जिसको हम कहते हैं फुलरीन है ना और यह फुलरीन football shape का है और इस football shape के फुलरीन में 60 carbon है एक दो ऐसे गिनते जाओगे न तो यह 60 carbon बनेंगे इसी लिए इसको c60 भी कहा जाता है तो आपको अगर पूछा जाए carbon के कितने एलट्रॉप्स होते हैं तीन diamond graphite and third one is फुलरीन जिसको हम c60 भी कहते हैं क्योंकि फुलरीन का जो shape होता है वो football बॉल शेप का होता है जिसमें 60 carbon के atoms होते हैं इसी लिए इसका नाम क्या पढ़ गया c60 clear है तो अग्दम clear होगे carbon के चलिए अब कुछ question solve कर लेते हैं question हमारा और ग्यान बढ़ाएगा और हमको उसको मदद करेगा topic समझने में तो पहला question क्या पूछा है which of the falling statements is incorrect तो ध्यान दो पहले incorrect पूछा है ठीक है पहला statement carbon is tetravalent because it has four valence electron यह तो सही लग रहा है है ना तो मैं यहां लिख देता हूं correct the covalent compounds are generally poor conductor of electricity सही है कि गलत है तो covalent compound carbon covalent compound बनाता है और covalent compound क्या होते हैं पूर conductor होते हैं बात बिल्कुल सही है है ना मिथेन इसे major component of biogas यह भी बात सही है है ना यह भी correct है cng of biogas या gober gas कह लो उसका main component तो मिथेन ही होता है चौता क्या लिखा है covalent compounds have high melting and boiling point गलत यह incorrect है है ना क्यों क्योंकि low melting and boiling point होता है high थोड़ी होता है तो फिर is incorrect कौन सा हुआ डी तो हमारा answer भी क्या होना चाहिए डी यह लीजे हमारा answer आ गया है कि नहीं चले आगे तो हमने यह question solve किया तो जो पढ़ा था उसको समझा कि से किस तरीके से question बन सकते हैं ठीक है आगले question पर चलते हैं चलो पर चलो वाट इस दा में component of CNG CNG पर दिल्ली में बसे भी चलती है ठीक है कैप चलती है ऑटो चलते हैं अप ताकि pollution कम हो क्योंकि petrol diesel के जलने से ज़्यादा pollution होता है लेकिन CNG के combustion से कम pollution होता है तो CNG में में component कौन सी गैस होती है मिथेन ब्यूटेन प्रोपेन की इथेन बताइए क्या होगा आपको answer पता है और आपने answer बता दिया है answer क्या होगा मिथेन यानि CH4 है ना तो बच्चों यह रहा आज की क्लास जिसमें हमने कार्बन के बारे में कोवलेंट नेचर के बारे में पढ़ा ठीक है जो की पहला टॉपिक था है ना अगले सेशन में हम दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे तो सेशन से जुड़ने के लिए थैंक यू एवरिवन अड़ा 24-7 क्लास 9 & 10 को लाइक शेर सब्सक्राइब करते रहिए और एप को जरू इंस्टॉल कीजिए थैंक यू सो मच